नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the PCM vision में। प्यारे बच्चों, ये है क्वेश्चन पेपर class 8 Hindi और इंग्लिश का, जिसका एग्जाम आज हुआ है। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से इसमें जो आपका हिंदी के 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है, ये 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर एक एक करके बताने वाला हूँ। तो साथ ही साथ मिलाते चलिए और लास्ट में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये 50 क्वेश्चन में से आप लोगों ने कितना क्वेश्चन सही किया है। और हाँ प्यारे बच्चों, इससे पहले आपका इंग्लिश के आंसर की का वीडियो अपलोड हो चुका है, तो इस वीडियो के बाद आप लोग इंग्लिश के भी आंसर को मिला लीजिएगा और वहां पे भी आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इंग्लिश में 50 में से आप लोगों ने कितना क्वेश्चन सही किया है। तो इस वीडियो में हम लोग हिंदी के आंसर की को देखने वाले हैं, ठीक है। तो फटाफट से आप लोग इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि सभी को मिला ले कि उसका कितना क्वेश्चन सही हो रहा है और उसका आपका प्रत्येक सब्जेक्ट में कितना कितना नंबर आ रहा है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपका खंड का में अपठित बोध यानी कि आपका एक गद्यांश और एक पद्यांश दिया गया था, जिसको आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना था और इसके नीचे जो क्वेश्चन दिए गए हैं उसके उत्तर को देना था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले गद्यांश है, इस गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ करके क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 5 तक के प्रश्नों के उत्तर को देना था। तो गद्यांश तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा। चलिए देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि मनुष्य कैसा प्राणी है। तो मनुष्य आपका एक सामाजिक प्राणी है, ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सामाजिक। उसके बाद देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन क्या है कि मनुष्य जीवन के लिए क्या अनिवार्य है। तो मनुष्य जीवन के लिए ये आपका एकता अनिवार्य है, ऑप्शन नंबर 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एकता। उसके बाद देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन आपका तीसरा क्वेश्चन क्या है कि समाज को खुशहाल बनाने के लिए किन में एकता होनी चाहिए। तो समाज को खुशहाल बनाने के लिए ये आपका जातियों में भी एकता होनी चाहिए, संप्रदायों में भी एकता होनी चाहिए और आपका वर्गों में भी होना चाहिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा, इनमें से सभी। उसके बाद देखिए चौथा क्वेश्चन क्या है कि एकता ना होने पर किसके अंग टूटकर बिखर जाते हैं। तो एकता ना होने पर आपका जीवन के अंग टूटकर बिखर जाते हैं, ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जीवन। उसके बाद देखिए बच्चों पांचवा क्वेश्चन आपका क्या है कि प्रस्तुत गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या है। तो देखिए इस गद्यांश में आपका एकता के महत्व के बारे में बताया गया है, तो इसका जो सबसे बढ़िया शीर्षक हो जाएगा ये हो जाएगा आपका एकता का महत्व, ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर होगा एकता का महत्व। उसके बाद देखिए बच्चों अब यहाँ से देखिए आपका एक पद्यांश दिया गया है यानी कि काव्यांश दिया गया है, इसको आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और क्वेश्चन नंबर 6 से लेकर के 10 तक के प्रश्नों के उत्तर को देना है, ठीक है। तो इसको आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा। देखिए आपका छठा क्वेश्चन क्या पूछा है कि कौन सा मौसम आया है। तो यहाँ पे पतंगों का मौसम आया है, ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर होगा पतंगों का। उसके बाद देखिए बच्चों सातवां क्वेश्चन क्या पूछा है कि आकाश में किन रंगों का पतंग है। तो आकाश में ये आपका इंद्रधनुषी रंग का पतंग है, ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि पतंगों का राज कहाँ है। तो जो पतंगों का राज है बच्चों ये आपका नभ में है, ऑप्शन नंबर 1 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नभ में। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि पतंगे किस ओर है। तो पतंगे ये आपका कौन सी ओर है, तो ये आपका चारों ओर है, ऑप्शन नंबर 4 इसका करेक्ट आंसर होगा चारों ओर। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि प्रस्तुत काव्यांश का उपयुक्त शीर्षक क्या होगा? तो इसका सबसे बढ़िया शीर्षक होगा पतंगों का मौसम। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा पतंगों का मौसम। उसके बाद देखिए अब यहाँ से आपका खंड ख में व्याकरण और रचना का क्वेश्चन है और जो आपका व्याकरण का क्वेश्चन है एक क्वेश्चन नंबर ग्यारह से लेकर के क्वेश्चन नंबर पच्चीस तक के क्वेश्चन आपका व्याकरण के क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है बच्चों कि प्रायजय शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो आपका प्रायजय शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो यहाँ पे आपका परा उपसर्ग है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि एक प्रत्यय से बना शब्द क्या है? तो एक प्रत्यय से बना शब्द आपका ऐतिहासिक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा बारह का एक। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि उल्लेख शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो उल्लेख शब्द का सही संधि विच्छेद आपका क्या हो जाएगा? तो उत प्लस लेख हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा तेरह का दो। उसके बाद देखिए बच्चों चौदह नंबर का क्वेश्चन आपका क्या है कि माता पिता किस प्रकार का समास है? तो माता पिता यहाँ पे द्वंद्व समास हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा द्वंद्व। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है पंद्रह नंबर क्वेश्चन कि गायक का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा? तो गायक का स्त्रीलिंग रूप हो जाएगा आपका गायिका। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा गायिका। उसके बाद देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि निम्न में से कौन बहुवचन है? तो देखिए केला आपका एक वचन है, कपड़ा भी एक वचन है, बच्चा, बच्चे यहाँ पे दिया हुआ है तो बच्चे आपका क्या है एक बहुवचन है। अगर सिर्फ आपका बच्चा रहता तो बच्चा क्या होता, आपका बच्चा होता सिर्फ एक वचन, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चे का मतलब क्या हो, बहुत सारा बच्चा, तो ये आपका बहुवचन है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि सही वर्तनी क्या है? तो यहाँ पे सही वर्तनी आपका धर्म है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा सत्रह का दो। उसके बाद देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन क्या है कि शिष्य शब्द का तद्भव रूप क्या है? तो शिष्य शब्द का जो तद्भव रूप हो जाएगा ये आपका सिर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा सिर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि निम्न में से कौन संख्यावाचक विशेषण है? तो संख्यावाचक विशेषण यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? तो तीसरी मंजिल ये आपका संख्यावाचक विशेषण का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि जीतोड़ मेहनत करना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो जीतोड़ मेहनत करना इस मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा अथक परिश्रम करना। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा बीस का एक। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि संतोष का विलोम शब्द क्या होगा? तो संतोष का विलोम शब्द हो जाएगा यानी कि उल्टा इसका हो जाएगा असंतोष। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा असंतोष। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि निम्न में व्यंजन वर्ण कौन है? तो व्यंजन वर्ण यहाँ पे हो जाएगा आपका म। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा बाईस का तीन। अब यहाँ पे देखिए आपका एक पत्र दिया गया है, इस पत्र को यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है कि कक्षा में प्रथम आने पर पिताजी के लिए आपका दिए गए पत्र में रिक्त स्थान पर सही विकल्प का यहाँ पे चयन करना है। तो यहाँ पे देखिए तेईस नंबर दिया गया है, तेईस नंबर के यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है तेईस नंबर में, ठीक है। तो फटाफट से आप लोगों ने इसको देख लिया होगा। चलिए आपको बताते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। देखिए तेईस का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा तेईस का आपका हो जाएगा एक हो जाएगा आपका सादर प्रणाम, ठीक है। तेईस का क्या हो जाएगा, सॉरी तेईस, हाँ तेईस का क्या हो जाएगा, तेईस का एक हो जाएगा सादर प्रणाम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए चौबीसवां क्वेश्चन आपका क्या हो जाएगा, चौबीस का ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा प्रसन्नता हो जाएगा। क्या हो जाएगा, प्रसन्नता, चौबीस का दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए पच्चीस का, पच्चीस का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों, ये पच्चीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका आशीर्वाद। क्या हो जाएगा, पच्चीस का आपका आशीर्वाद हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अब यहाँ से आपका क्वेश्चन नंबर छब्बीस आपका पाठ्य पुस्तक का क्वेश्चन है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए आपको एक पद्यांश सॉरी पैसेज दिया गया है, गद्यांश दिया गया है, इसको आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और क्वेश्चन नंबर छब्बीस से लेकर के तीस तक के प्रश्नों के उत्तर को देना है, ठीक है। तो पढ़ ही लिए होंगे। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या था, पूछा था कि प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है। तो ये जो आपका गद्यांश है बच्चों, ये आपका छोटा जादूगर से लिया गया है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा छोटा जादूगर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि कौन पैसा कमाना चाहता है, तो पैसा कौन कमाना चाहता है, तो छोटा जादूगर कमाना चाहता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि लेखक ने लड़के की मदद कैसे की है, तो लेखक ने यहाँ पे लड़की की जो मदद किया है या आपका शरबत पिला करके क्या है, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। उनतीसवां क्वेश्चन देखिए क्या है कि लड़का कितने वर्ष का था, तो जो आपका लड़का बच्चों ये तेरह चौदह वर्ष का था। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा तेरह चौदह। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया गया बच्चों कि लड़का पैसा कमाकर क्या करना चाहता है, तो लड़का पैसा कमा करके ये क्या करना चाहता है, तो तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका माँ की सेवा करना चाहता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन इसका तीस का तीन हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि सम्राट अशोक किस पर विजय पाना चाहते थे, तो सम्राट अशोक कलिंग पर विजय प्राप्त करना चाहते थे, पाना चाहते थे। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि किस पाठ में दिव्यांग महिला के धैर्य, दृढ़ इच्छा शक्ति एवं सफलता के बारे में बताया गया है, तो किसमें, अपराजिता में इसके बारे, बारे बताया गया है और आपका बत्तीस का ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर होगा अपराजिता। अगला क्वेश्चन क्या है कि हुंडरू का जलप्रपात किस नदी पर है, तो हुंडरू का जो जलप्रपात है ये आपका स्वर्ण रेखा नदी पर है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा स्वर्ण रेखा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि हमारे आचरण का आचरण पर किसका गुप्त प्रभाव पड़ता है, तो हमारे आचरण पर संगति का गुप्त प्रभाव पड़ता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा संगति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि मरांग गोमके का क्या अर्थ है, तो मरांग गोमके का अर्थ होता है महान पुरुष। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा महान पुरुष। लगभग लगभग सारा क्वेश्चन आपका पढ़ाया हुआ क्वेश्चन है बच्चों, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं होगा, बस बशर्ते कि जितना मैंने आपको पढ़ाया था उतना पढ़ करके जाने से होगा, एक वीडियो देखने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है कि महाराजा छत्रसाल कहाँ के राजा थे, तो महाराजा छत्रसाल ये आपका बुंदेलखंड के राजा थे। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि अमरूद का पेड़ अंततः क्यों काटा गया, तो इसे अंततः आपका अंधविश्वास के कारण काटा गया था। ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि विद्यालय में बाल संसद के सभी मंत्रियों के कार्यों की देखरेख करने का काम किस मंत्री का होता है, तो ये होता है आपका प्रधानमंत्री का। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा प्रधानमंत्री। उसके बाद देखिए बच्चों अब यहाँ पे आपका एक काव्यांश दिया गया है, इस काव्यांश को आपको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और उनचालीस से लेकर के तैंतालीस नंबर के प्रश्नों के उत्तर को देना है, तो इसको पढ़ ही लिया होगा। और ये जो काव्यांश है आपके किताब का ही काव्यांश है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या है उनचालीस नंबर का आपका कि प्रस्तुत काव्यांश किस कविता से ली गई है, तो जो प्रस्तुत काव्यांश है बच्चों ये आपका पुष्प की अभिलाषा से लिया गया है। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा पुष्प की अभिलाषा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है कि प्रस्तुत कविता के कवि कौन है? तो ये, ये जो आपका प्रस्तुत कविता है बच्चों, इसके कवि कौन है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका माखनलाल चतुर्वेदी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। पुष्प की अभिलाषा ये जो कविता है इसके कवि कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, माखनलाल चतुर्वेदी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि प्रेमिका को कौन ललचाना नहीं चाहता है? तो प्रेमिका को कौन ललचाना नहीं चाहता? तो ये पुष्प, ऑप्शन नंबर दो इसका इकतालीस का हो जाएगा आपका दो पुष्प हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका क्या है बच्चों कि पुष्प किसके गहनों के रूप में गुथा जाना नहीं चाहता? तो ये आपका सुरबला के गहनों के रूप में, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा सुरबला के। उसके बाद देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन क्या है कि पुष्प किस प्रकार किस पर इठलाना नहीं चाहता है? तो पुष्प यहाँ पे किस पर इठलाना नहीं चाहता है? तो ये अपने अपने भाग्य पर, ठीक है, किस पर? अपने भाग्य पर। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि बूढ़ी औरत कितने वर्ष की हो गई थी? तो बूढ़ी वर्ष आपका ये पचहत्तर वर्ष की हो गई थी, ऑप्शन नंबर एक इसका करेक्ट आंसर होगा पचहत्तर। अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या है बच्चों, पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन कि गांव के लोग बूढ़ी औरत के सामने क्यों हाथ जोड़ लेते हैं? तो इसलिए जोड़ लेते हैं डर के कारण, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा डर के कारण। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बच्चों कि कानून की कि किसी भी किताब में किस शब्द का जिक्र नहीं है? तो कानून की किसी भी किताब में आपका डायन शब्द का जिक्र नहीं है, ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा डायन। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि भरत के आग्रह करने पर श्री राम ने उन्हें क्या दिया? तो उन्हें खड़ाऊ यानी कि जो आपका चप्पल होता है, ठीक है, वो आपका चरण पादुका उसे दिया था। ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर होगा खड़ाऊ। अगला क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या है कि श्री राम को अयोध्या लौटने के लिए कौन कौन मनाने गए? तो कौन कौन मनाने गए थे? तो ये आपका भाई भरत गया था, गुरु वशिष्ठ गया था और राजा जनक भी गए थे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार इनमें से सभी। तो प्यारे बच्चों अगला क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले यहाँ पे मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि आप लोग अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी चैनल के माध्यम से आपका क्लास नाइन्थ का भी कंप्लीट तैयारी होने वाला है। और हाँ, इससे पहले आपका हिंदी का हिंदी का तो अभी आपका मैं अपलोड कर ही दे रहा हूँ, ठीक है। आपका इंग्लिश का आंसर की अपलोड हो चुका है, साइंस का अपलोड हो चुका है, आपका मैथ का भी अपलोड हो चुका है, सोशल साइंस और आपका संस्कृत का अपलोड हो चुका है, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट का भी आप लोग आंसर मिला लीजिएगा, ठीक है। चलिए सारा का लिंक यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और तो वीडियो के अंत में आप लोग देखिएगा स्क्रीन पर आपका आएगा, ठीक है। तो प्यारे प्यारे हाथों से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि विकास के नाम पर प्रकृति के दोहन का चित्रण किस कविता में हुआ है? तो किस कविता में हुआ है? तो ये ये हुआ है बूढ़ी बूढ़ी पृथ्वी का दुख इस कविता में बताया गया है। ऑप्शन नंबर तीन इसका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए आपका हिंदी का आपका आखिरी क्वेश्चन है कि बूढ़ी पृथ्वी के दुख का क्या कारण है? तो बूढ़ी पृथ्वी के दुख का कारण है पेड़ों का कटना, नदियों को, को दूषित करना, पहाड़ों का पर विस्फोट करना, ये सभी है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर चार इनमें से सभी। तो यहाँ पे आपका हिंदी का जो आपका आंसर की है एक कंप्लीट हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हिंदी हो गया, इंग्लिश का तो अपलोड कर ही दिए हैं, मैथ का भी अपलोड हो चुका है, साइंस का भी हो चुका है, सोशल साइंस का भी हो चुका है। तो सभी सब्जेक्ट को आप लोग मिला लीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए कि हिंदी में से आप लोगों ने पचास में से किसे कितना क्वेश्चन सही किया है, ठीक है बच्चों। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जोहार झारखंड।